हेलो एवरीवन, क्या हाल है आप सबका। Welcome to our YouTube channel Mindzilla, we rise by lifting others. So guys, आज हम पार्ट सेकंड करेंगे ट्रैवर्सिंग का। अ, मैंने बताया था आपको कि ट्रैवर्सिंग बहुत ही इजी चैप्टर है और बहुत ही कम क्वेश्चन इसमें से देखने को मिलते हैं। तो हम इसको पार्ट दो में इसलिए कर रहे हैं क्योंकि इसमें थोड़े से कॉन्सेप्ट्स बहुत ज़्यादा हैं। ठीक है गाइज, तो आ, आज स्टार्ट करने से पहले होमवर्क क्वेश्चन की तरफ मैं देखूंगा। होप आप सबने वो होमवर्क क्वेश्चन किया होगा, क्योंकि मैंने कल आपको उससे पहले एक फार्मूला लिखाया था। ठीक है, उस फार्मूले से ही आपका होमवर्क क्वेश्चन होना था। तो होमवर्क क्वेश्चन को रीड आउट करते हैं। वो कह रहा है if the bearing of a line A B is north sixty degree thirty minute east and the and that of B C is one twenty two degree of close traverse A B C D E, then the measure of the interior angle B. उसने एक एंगल पूछ लिया है बी। कंफ्यूजन मत होना कि पूरा ट्रैवर्स नहीं बनाना है। उसने आपको ए बी बेरिंग बताई और बी सी बेरिंग बताई और एंगल बीच लिया, बीच का बी। देखो ना, इसको मैं दो मेथड से करवाऊंगा। एक तो कराऊंगा फॉर्मूला भूल गया, क्या हुआ पेपर में गए हम, बड़ी टेंशन थी, टेंशन के कारण क्या हुआ फॉर्मूला हो गया गुल। ठीक है, सपोज ये आपका क्या है नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट। ठीक है, अब मैं लिखूंगा नहीं इस बार। पहला क्या है, ए बी बेरिंग कितनी है, sixty degree, sixty degree thirty minutes. ठीक है, तो sixty degree thirty minutes north east, मतलब ये नॉर्थ है ये ईस्ट है, तो मतलब ये ये ठीक है, दिख रहा है, नीचे कर देता हूँ थोड़ा सा, इधर कर देता हूँ। ठीक है, तो अगर आपका जो है वो कितना है, ये, ये आपका आ गया नॉर्थ, ये आ गया साउथ, ये आ गया ईस्ट, ये आ गया वेस्ट, वेस्ट। ठीक है, तो यहाँ से चल रहा हूँ मैं, ये मेरा आ गया अपना क्या आ गया, ये sixty degree thirty minute, sixty degree thirty minutes है पहला, सिक्सटी डिग्री थर्टी मिनट्स। ये पॉइंट क्या है ए। अब यहाँ पे आया वो पॉइंट क्या है बी, बी पॉइंट है, बी पॉइंट पे आया। अब मैं कोई मुझे फॉर्मूला याद ही नहीं है, मैं सोचो अब फॉर्मूला से मैं ज्योमेट्री से करूंगा डायरेक्ट। ठीक है, ये पॉइंट क्या है अपना बी, बी पॉइंट है। ठीक है गाइस, अब क्या हुआ कि इसका मुझे भी बेरिंग, इसका मुझे क्या दी हुई है, बेरिंग दी हुई है, कितनी दी है, इसकी दी है मुझे कितनी दी है one twenty two, one twenty two degree. ठीक है, तो वन ट्वेंटी टू डिग्री कुछ यहाँ से ये हो जाएगा, तो मतलब वन ट्वेंटी टू डिग्री कितना होगा ये। ठीक है, ये मेरा हो गया पॉइंट सी। देखो अभी डायग्राम बन चुका है आपका। ए से बी की bearing sixty degree thirty minute, direction दे दी है उसने, डायरेक्शन दे दी है। बी से सी में डायरेक्शन ही दी है, तो मतलब क्या दिया, सीधे बेरिंग। तो मतलब ये कौन सी है होल सर्कल बेरिंग, ये कौन सी है रिड्यूस बेरिंग। अब रिड्यूस बेरिंग को होल सर्कल बेरिंग में कन्वर्ट करेंगे तो ये तो सिक्सटी डिग्री थर्टी मिनट्स ही रहेगी। याद रखना जब भी रिड्यूस बेरिंग फर्स्ट क्वाड्रेंट में लाई करे, जो रिड्यूस बेरिंग होगी वही क्या होगा, होल सर्कल बेरिंग होगा। ठीक है, तो सिक्सटी डिग्री थर्टी मिनट्स हमारी होल सर्कल बेरिंग है, ये भी होल सर्कल बेरिंग है।
अब ये, ये देखना, देखना ये और ये एंगल क्या होगा, सेम होगा, ये वाला, ये कौन सा वाला, ये वाला एंगल और ये वाला सेम होगा, ठीक है। तो मैं लिख देता हूँ सिक्सटी डिग्री थर्टी मिनट, ये पॉइंट क्या है बी, मुझे निकालना क्या है एंगल ए बी सी, मुझे ये वाला एंगल निकालना है। क्वेश्चन सॉल्व हो चुका है, क्वेश्चन सॉल्व हो चुका है, बस थोड़ा सा दिमाग लगाना है। देखो ये इसके अपोजिट यहाँ पे आ गया, ये वाला एंगल निकालूंगा अगर मैं तो दोनों को ऐड करूंगा तो मेरे पास आ जाएगा एंगल। अब ये वाला कैसे आएगा सर, ये जो लाइन जा रही है क्या स्ट्रेट लाइन है, ये 120 डिग्री है, तो ये कैसे आएगा 180 डिग्री, 180 डिग्री माइनस 122 डिग्री, तो ये अपने पास आ जाएगा 58 डिग्री। तो एंगल एबीसी क्या हो गया 60 डिग्री 30 मिनट प्लस 58 डिग्री, तो इसका आंसर कुछ 118 डिग्री 30 मिनट होगा। देखते हैं 118 डिग्री 30 मिनट, हाँ ऑप्शन नंबर सी। देखो मैंने क्या किया, सिंपल ज्योमेट्री से ये क्वेश्चन को कर दिया सॉल्व, कुछ नहीं किया हमने, सिंपल डायग्राम बनाई और आपका क्वेश्चन हो गया सॉल्व। अब सर की हमें फॉर्मूला लर्न है, हम बहुत इंटेलिजेंट है, हमारे दिमाग से फॉर्मूला निकलता ही नहीं है, हमारे, हमें ऐसे क्वेश्चन करना नहीं आ रहा, हमें फॉर्मूले से करना है, तो भाई कर लो फॉर्मूले से। इसको मिटा दूं, इसको मिटा देता हूँ, ठीक है ना, फिर आप फॉर्मूले से कर लेते हैं। देखो फॉर्मूले से क्या बोलता है वो, इंक्लूडेड एंगल, ठीक है, शॉर्ट फॉर्म में लिखता हूँ, included angle is equal to fore bearing of next line minus back bearing of previous line, ठीक है, यही बोलता है। ये पॉइंट है, इसकी नेक्स्ट लाइन की फोर बेरिंग क्या है 122 डिग्री, 122 डिग्री, ठीक है। इसकी क्या है, इसकी ये इसकी फोर बेरिंग है तो इसकी बैक बेरिंग क्या होगी, ये 60 डिग्री 30 मिनट्स। अब मैंने आपको बताया था back bearing is equal to fore bearing plus minus 180 degree. Plus कब यूज करेंगे, जब 180 डिग्री से कम होगा, तो ये 180 डिग्री से कम है तो ये हो जाएगा डायरेक्ट माइनस करके, अगर इन दोनों का मैं करूंगा 180 डिग्री, अ, प्लस 60 डिग्री 30 मिनट, तो यही आंसर आएगा। करोगे सॉल्व तो 118 डिग्री 30 मिनट ही आएगा, फॉर्मूले से भी यही आएगा, ठीक है, फॉर्मूले से भी यही आएगा। मैंने आपको दोनों से करवा दिया, ठीक है गाइज। तो अब इस क्वेश्चन में आपको कभी भी प्रॉब्लम नहीं होगी। इस टाइप के क्वेश्चन अगर आ भी गया पेपर में तो आप इसको आराम से कर सकते हो, और ये आता है, ये ऑब्जेक्टिव में पूछता है, ठीक है। ठीक है गाइस, तो आज के, अ, पार्ट टू की तरफ बढ़ते हैं, ट्रैवर्सिंग के पार्ट टू की तरफ बढ़ते हैं। ट्रैवर्सिंग का पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे देखिए उसको, वो कह रहा है the allowable linear error of closure for minor theodolite traversing for detailing is. अब वो कह रहा है कुछ अलोएबल है, कुछ मतलब अलोएबल का मतलब मैंने आपको बताया परमिसिबल, इतना अलो कर सकते हैं हमारे, तो वो कितना है one in five thousand, one in three hundred, one in fifty, one in ten thousand, वो one in three hundred. Option number B is the right answer for this question, ठीक है गाइस। तो नेक्स्ट क्वेश्चन तो चलेंगे बोर्डिच रूल। देखो मैंने आपको बताया बोर्डिच रूल से बहुत हर बार क्वेश्चन पूछता है, बोर्डिच रूल से हर बार कोई ना कोई क्वेश्चन पूछता है, तो मैंने आपको तभी वो पूरा अच्छे से एक्सप्लेन करवा दिया। अब क्वेश्चन देखते हैं वो क्या पूछ रहा है। वो पूछा Bowditch rule is applied to a open traverse for Graphical adjustment. Open traverse में लग रहा है क्या? ग्राफिकल एडजस्टमेंट में लग रहा है। सेकंड है close traverse for adjustment of closing error, determine the effect of local traction. नहीं, नहीं ऐसा तो है नहीं, लोकल ट्रैक्शन की तो बात ही नहीं की मैंने कल। देखो उसने मैंने आपको कल बताया था एडजस्टमेंट किसी कर रहा है, वो क्लोजिंग एरर के कारण जो एडजस्टमेंट हो, जो एरर्स आ रहे हैं उनकी करेक्शन करता है बोर्डिच रूल। तो ऑप्शन नंबर बी के साथ यहाँ पे चलेंगे। ये मुझे पता था आप सबको आता है क्योंकि मैंने कल आपको एक्सप्लेन किया। जिसने ये वीडियो कल वाली वीडियो नहीं देखी तो पहले कल वाली वीडियो देखे फिर आज की तरफ बढ़े, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। Which of the following is not a method of balancing consecutive coordinates of theodolite. देखो वो कह रहा है कि जब हमारे थियोडोलाइट में किसी तरह का एरर आ जाए तो उसको बैलेंस करने के लिए कौन कौन से मेथड हैं और कौन इसमें से कौन सा ऐसा है कि जो नहीं है। देखो एक्सिस मेथड तो है भाई, मैंने आपको कल बताया था, बोर्डिज मेथड भी है, Simpson method, transit rule method, transit भी बताया था। मतलब ऑप्शन नंबर सी जो है इसको तो हम तो किससे कर लेंगे, एलिमिनेशन मेथड से कर लेंगे। मैंने बताया था आपको ऑब्जेक्टिव को एलिमिनेट भी कर सकते हैं, ए बी सी डी है, ए आपको पता है कल बताया था मैंने है, बी भी पता है, डी भी पता है, तो ऑब्वियसली पता है सी जो है वो नहीं होगा, ठीक है। Option number C is the right answer for this question, ठीक है गाइस। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। नहीं वो कह रहा है for a close traverse which check is most important and essential. वो कह रहा है क्लोज ट्रेवर्स की अगर हम बात करें तो कौन सा ऐसा चेक है जो मोस्ट इंपॉर्टेंट भी है और साथ ही साथ क्या है असेंशियल भी है, ठीक है, इंपॉर्टेंट भी है और साथ ही साथ असेंशियल भी है। हमें पता भी लगेगा कि हमारा जो ट्रेवर्सिंग चल रहा है वो एक्यूरेट है या कोई उसमें प्रॉब्लम आ रही है, मतलब कुछ भी अगर कोई एरर भी आ रहा है तो हमें पता लग जाएगा, चेक्स, चेक्स के थ्रू पता लगता है ना। तो वो कह रहा है कि जब हम summation of departure is equal to zero, आगे वर्ड पढ़ना ओनली बोलेंगे तो summation of latitude is equal to zero only बोलेंगे तो fore bearing minus back bearing is equal to one eighty degree, ठीक है। अगला है departure, summation of departure is equal to zero and summation of latitude is equal to, तो ऑप्शन नंबर डी के साथ चलेंगे, ऑप्शन नंबर डी के साथ चलेंगे, summation of departure is equal to zero, summation of latitude is equal to zero. अब अगर इसी क्वेश्चन में मैं पूछ रहा था कि लोकल अट्रैक्शन, लोकल अट्रैक्शन का मुझे बताना है कि कौन सा ऐसा चेक है जिसके कारण मुझे पता लग जाएगा कि लोकल अट्रैक्शन इसमें लग रही है या नहीं, तो वो है fore bearing minus back bearing is equal to one eighty degree, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी के साथ चलेंगे, option number D is the right answer for this question. तो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ बढ़ेंगे। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन जो है बहुत ही इजी क्वेश्चन है, बट इसमें डायरेक्ट फॉर्मूला लगेगा और ये क्वेश्चन में सब बच्चे कंफ्यूज हो जाओगे, इसमें डायरेक्ट फॉर्मूला है, कोई घबराने वाली बात नहीं है। वो कह रहे हैं close traverse with five sides, वो कह रहा है क्लोज ट्रेवर्स उसकी पाँच साइड है। The error found for from the fore bearing and back bearing for the last line. वो कह रहा है ऐसा हुआ कि फोर बेरिंग और बैक बेरिंग का जो मैंने कैलकुलेट किया तो उसमें एक एरर आ गया प्लस टू डिग्री का, ठीक है, प्लस टू डिग्री का उसमें क्या आ गया, एरर आ गया। वो कह रहा है the correction to the third line, the correction to the third line will be. देखो अगर वो बोलता करेक्शन टू the, उसने क्या बोली, कौन सी लाइन बोली, थर्ड लाइन बोली। सपोज मैं फोर्थ लाइन पूछ लेता, कितने, सपोज फिफ्थ लाइन भी पूछ लेता, सपोज सेकंड लाइन भी पूछ लेता, कोई भी लाइन पूछ ले तो आंसर क्या रहेगा, two E by N, three E by N, four E by N, five E by N. अब टू हम उसने कौन सी पूछी है, थर्ड, हम थर्ड करेंगे। थ्री इंटू कितनी डिग्री एरर है, एरर ई मतलब एरर टोटल पाँच, तो ये होगा वन पॉइंट टू होगा। तो इसको डिग्री में कन्वर्ट करेंगे तो वन डिग्री बारह मिनट, वन डिग्री बारह मिनट, तो मतलब C is the right answer. देखो मैंने आपको सारे फॉर्मूले करा दिए। अगर उसने पूछा होता आपको कि सेकंड लाइन में बताओ एरर, थर्ड लाइन में बताओ, फोर्थ लाइन में, जिस लाइन में बताएगा आपको सीधे उसकी लाइन का नंबर लिखना है और साथ ही साथ उसको क्या करना है, ई एरर को डिवाइड कर देना है एन के साथ, तो आपका क्या आ जाएगा, एरर आ जाएगा कि क्या एरर है। ठीक है गाइस, तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन मैंने आपको कल करवाया था कि भाई एंटी क्लॉकवाइज होगा तो जो होगा तो वो कितना होगा, क्लॉकवाइज होगा तो वो कितना होगा। ठीक है, तो अभी उसने क्या बोला, in a close traverse sum of major exterior angle. अब इसने एंटी क्लॉकवाइज ना बोल के क्या कह दिया, एक्सटीरियर एंगल्स की बात कर दी। देखो एक्सटीरियर एंगल्स की जब वो बात करेगा, एक्सटीरियर एंगल का उसका कहने का मतलब क्या है, सपोज ये मेरा ट्रैवर्स है, ठीक है, वो कह रहा है कि सम ऑफ एक्सटीरियर एंगल्स, ये, ये वाले एंगल, देखो अगर मैंने कल आपको कैसे चलाया था, कल मैंने आपको एंटी क्लॉकवाइज चलाया था, कल आपको एंटी क्लॉकवाइज चलाया था ना, तो जब हम एंटी क्लॉकवाइज चल रहे थे तो क्या आ रहा था, two N minus four into six ninety degree, और क्लॉकवाइज में क्या आ रहा था, two N plus four into ninety degree. मैंने आपको कल बताया था, ये चीज़ मैंने कल बताई थी कि अगर एंटी क्लॉकवाइज होगा और क्लॉकवाइज होगा तो क्या फॉर्मूला रहेगा, two N minus plus four into ninety degree. अब उसने आज क्या पूछ लिया, एक्सटीरियर एंगल और इंटीरियर। याद रखना जब क्लॉकवाइज होता है ना तो हमेशा कौन से एंगल निकलते हैं, एक्सटीरियर एंगल। कौन से, एक्सटीरियर एंगल। अगर एंटी क्लॉकवाइज होगा तो कौन से निकलेंगे, इंटीरियर एंगल। तो अभी उसने कौन सा बोला, एक्सटीरियर एंगल की बात की थी, तो इसका हो जाएगा two N plus four into ninety degree. तो option number B is the right answer for this question. ठीक है गाइस, तो ये तो सिंपल था, मैंने इसमें सब आपको बता दिया पूरा कि कैसे आएगा, ये तो आपको पता होना चाहिए क्योंकि अभी तक मैंने आपको सारा कल की वीडियो में आपको करा दिया था। ठीक है गाइस, तो नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ेंगे। वो कह रहा है for calculating latitude and departure they must be converted to. वो कह रहा है जब हमने कैलकुलेट करना है लैटिट्यूड या फिर डिपार्चर को तो उसको हम किस में कन्वर्ट करेंगे, जब कैलकुलेशन करनी है तो हम उसको रिड्यूस बेरिंग में कन्वर्ट करेंगे। Option number B is the right answer. अब रिड्यूस बेरिंग क्या होता है, रिड्यूस बेरिंग मैंने आपको बताया है, रिड्यूस बेरिंग का मतलब है कि नॉर्थ या साउथ से क्लॉकवाइज या फिर anti clockwise, whichever is nearest. मतलब अगर आपकी कोई बेरिंग लाइन है वो नॉर्थ से या साउथ में जिससे पास है, क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज, तो वो हमारा क्या आता है रिड्यूस बेरिंग, उसको मेजर, और उसमें क्या लगता है डायरेक्शंस भी लगते हैं, ठीक है। तो option number B is the right answer for this question, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ बढ़ेंगे। वो कह रहा है इन ए ट्रैवर्स टेबल, एक टेबल बनाने की जरूरत पड़ रही है, where all the information related to traverse and relevant independent coordinates are tabulated is known as. तो इस टेबल को क्या कहते हैं? लेवलिंग टेबल तो बिल्कुल नहीं कहते, वो तो लेवलिंग वाले जब हम करेंगे उसको तब कहते हैं। गेल्स टेबल, बेरिंग टेबल और नन ऑफ this. तो इसको कहते हैं Gales table. Option number B is the right answer for this question. याद रखना हमेशा क्या कहते हैं, गेल्स टेबल। तो नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन करने से पहले आपको एक चीज बता दूं, मैंने ये क्वेश्चन में आपको मैंने जो कल बॉडीज रूल समझाया था, देखो फिर एक क्वेश्चन आ गया। देखो बॉडीज रूल का क्वेश्चन बहुत आते हैं, तो मैं आपको बता दूं बॉडीज रूल में जो क्वेश्चन है उसमें मैंने आपको बताया करेक्शन का फॉर्मूला, करेक्शन ऑफ लैटिट्यूड और डिपार्चर का मैंने कल फॉर्मूला बताया था। तो क्या होता है, इसका आंसर तो आप ही करोगे, ठीक है। जल्दी से इसका आंसर दे दो कमेंट बॉक्स पे। वो कह रहा है कि टोटल एरर इन लैटिट्यूड और departure into length of that side divided by perimeter of traverse. दूसरा, टोटल एरर इन लैटिट्यूड और डिपार्चर इनटू पैरामीटर ऊपर कर रहा है, लेंथ नीचे कर रहा है। Total error into latitude divide by departure of the traverse. देखो मैंने आपको कल करवाया था, लेंथ कहाँ थी, ऊपर थी, और पैरामीटर कहाँ था, नीचे था, और मल्टीप्लाई किससे होता था, करेक्शन ऑफ लैटिट्यूड और डिपार्चर। तो ऑप्शन नंबर ए के साथ चलेंगे, मैं फिर से नहीं लिखाऊंगा, देख लो आप। पहला option total error in latitude और departure into multiplied by length of that line divided by perimeter of the traverse. ये क्या है, करेक्शन है। जब बोर्डेज रूल में हम क्या करते हैं, करेक्शन करते हैं। Option number A is the right answer for this question, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट, जल्दी से इसका आंसर, इसका आंसर भी आपको पता होना चाहिए। कल जिसने बॉडी रूल अच्छे समझा था, मैंने बताया था कि आपको लीनियर, लीनियर मेजरमेंट, अगर मैं लीनियर मेजरमेंट कर रहा हूं तो मेरा ई वन क्या आता है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू एल। अगर मैं एंगुलर कर रहा हूं, एंगुलर मेजरमेंट कर रहा हूं तो E two is equal to one by under root L. तो ये कौन से ऑप्शन में है दोनों, ये ऑप्शन कौन सा है, ऑप्शन नंबर वन। तो मतलब option number A is the right answer for this question, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ बढ़ेंगे। वो बोल रहा है deflection angle is a traverse is equal to, वो कह रहा है deflection angle in a traverse. देखते हैं भाई क्या है डिफ्लेक्शन एंगल। सपोज मैं यहां से चल रहा हूं, देखो ये चला, ये मेरा ट्रैवर्स है, ओपन ट्रैवर्स है मेरा, ठीक है। पहले डिफ्लेक्शन एंगल होता क्या है, डिफ्लेक्शन एंगल ये एंगल होता है, ये प्रोलॉन्गिंग हो जाए, जो लाइन जा रही है बेरिंग के साथ प्रोलॉन्गिंग हो जाए, ये जो एंगल है ये होता है डिफ्लेक्शन एंगल, ठीक है। ये कौन सा एंगल है, ये कौन सा एंगल है, ये होता है डिफ्लेक्शन एंगल, ठीक है। अब सपोज ये मेरा थीटा है, ये मेरा क्या थीटा है, और ये थीटा क्या है मेरा इंक्लूडेड एंगल, क्या है ये इंक्लूडेड एंगल। अब उसने डेफिनेशन पूछ ली, उसने डेफिनेशन क्या पूछ ली, उसने डेफिनेशन पूछ ली भैया मुझे बताओ कि डिफ्लेक्शन एंगल क्या होता है। उसने क्या पूछा, डिफ्लेक्शन एंगल क्या होता है ट्रैवर्स में। तो डिफ्लेक्शन एंगल कैसे मेजर किया जाता है, देखो ये क्या है मेरी स्ट्रेट लाइन, ये मेरी स्ट्रेट लाइन है, मुझे ये वाला एंगल निकालना है। 180 डिग्री को जब मैं इंक्लूड एंगल से माइनस करूंगा, 180 डिग्री को जब मैं इंक्लूड एंगल से माइनस करूंगा तो मेरा क्या आ जाएगा, डिफ्लेक्शन एंगल आ जाएगा। देखो कुछ नहीं किया, 180 डिग्री को जब मैंने इंक्लूड एंगल से मेजर किया, माइनस किया, तो मेरा क्या आ गया, डिफ्लेक्शन एंगल आ गया। तो ऑप्शन में देखो difference between included angle and 180, पहला ऑप्शन ही राइट आंसर। मैंने आपको डायग्राम बताई, आपने ऑप्शन रीड किया, ऑप्शन रीड करते आपने बोला सर फर्स्ट ऑप्शन में आप मैच कर रहे हो तो first option is the right answer, तो option number A is the right answer for this question. ठीक है, सो नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ बढ़ेंगे। वो कह रहा है if, if the sum of northing, if the sum of sorry, if the sum of northing of a traverse exceeds the sum of southing by 2 meter। इसका कहने का मतलब है, कहने का मतलब ये है कि जो नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट, वो कह रहा है इधर से जो suppose L one D one या एल टू डी टू, ठीक है, इस तरह से है, या इधर भी है, ठीक है, L three L four D four L five D five, ठीक है, इस तरह से, ठीक है। वो कह रहा है कि sum of northing of traverse exceeds the sum of southing by 2 metre. वो कह रहा है इधर की जो नॉर्थिंग में जो आ रहा है वो साउथिंग के साथ एक्सीड कर रहा है 2 मीटर, 2 मीटर बोला ना, हाँ 2 मीटर ही है, 2 मीटर। तो मतलब ये क्या है, एक एरर है, ठीक है, ये क्या है, एरर बता रहा है। वो कौन सा एरर बता रहा है, लेटीट्यूड का एरर बता रहा है। अब ये एक और बताया उसने ईस्टिंग और वेस्टिंग, वो कौन सा एरर बता रहा है, डिपार्चर का एरर बता रहा है, डिपार्चर का एरर बता रहा है, वो भी इधर 2 मीटर बता रहा है। तो ये इसने एरर बता दिया, बोला कि क्लोजिंग एरर निकालो। अब क्लोजिंग एरर निकालने में तो हम माहिर हैं क्योंकि हमारे पास फॉर्मूला है। फॉर्मूला हमारे पास मैंने आपको दिया है, क्लोजिंग एरर का फॉर्मूला क्या क्या है, summation of D square plus summation of latitude का स्क्वायर, तो ये अपने पास आ जाएगा 2 का स्क्वायर प्लस 2 का स्क्वायर, तो ये अपने पास आएगा 2 अंडर रूट 2 मीटर। तो ऑप्शन नंबर कौन सा, option number B is the right answer for this question. ठीक है, कुछ नहीं किया, सीधे मैंने जो आपको फॉर्मूला लिखा था उसमें पुट किया, पुट करने के बाद हमारा क्या आ गया, आंसर आ गया। Option number B is the right answer for this question. वो कह रहा है which of the following method of theodolite traversing, last question आज का, वो कह रहा है which of the following method of the theodolite traversing is suitable for locating the details which are far away from the transit station. वो कह रहा है कि भैया मैंने क्या किया, अपना स्टेशन लगा लिया थियोडोलाइट का, अब एक ट्रांजिट स्टेशन है, वो कह रहा है कि कौन सा ऐसा मेथड है जो मेरे लिए सूटेबल है, जहां से मैं अच्छे से काम कर सकता हूँ, measuring angle and distance from one transit station. अगर मैं एक ही ट्रांजिट स्टेशन रखूँ और यहाँ इस खड़े होकर मैं पूरे चारों तरफ को मेजर करूँ, वो मेरे लिए आसान है, या measuring angle to the point from at least 2 point. अब मैं करूँ 2 पॉइंट, अब मैंने क्या किया, 2 पॉइंट को मैंने मान लिया, इन 2 पॉइंट पे खड़े होकर मैंने क्या किया, सारा मेजर किया, ये मेरे लिए आसान है। तीसरा measuring angle from one station and distance from other station, बोल रहा है एंगल यहाँ से मेजर करूं और डिस्टेंस यहाँ से मेजर करूं, तो गलत हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर बी के साथ चलेंगे। जब हमारा क्या है, जब हमारा क्या है कि भाई हमने क्या किया, 2 पॉइंट्स को मान के हमने चले और उसी से हमने क्या किया, एंगल भी मेजर किया, उधर से हमने डिस्टेंस भी मेजर किया। तो इसका ऑप्शन नंबर कौन सा है, ऑप्शन नंबर बी है।
is the right answer for this question. तो होप गाइज आपको सारे के सारे क्वेश्चन लगे हों अच्छे, और साथ ही हमारा ट्रैवर्सिंग चैप्टर हो गया कंप्लीट। अब अगले, अ, में हम करेंगे नेक्स्ट चैप्टर सर्वेइंग का। देखो गाइज आपको जो डाउट्स हैं उसको प्लीज़ कमेंट बॉक्स पे लिखिए, मुझे मैसेज कीजिए। अगर कोई टॉपिक आपको समझना है तो उसके बारे में बताइए, मैं आपके लिए स्पेशल वीडियोस, डाउट क्लासेस की वीडियोस भी लेके आऊँगा। और सून ही मैं जल्दी ही आपसे एक राय और लेना चाहता हूँ कि मैं अपने टेलीग्राम अकाउंट्स को, मेरे टेलीग्राम अकाउंट को क्या करो, उसको करो ज्वाइन, क्योंकि वहाँ पे मैं आपके रेगुलर संडे को टेस्ट स्टार्ट करने, कंडक्ट करना स्टार्ट करूँगा। टेलीग्राम पे क्या होगा, आपको, अ, पेपर आएगा, पेपर आने के बाद आप उसमें अपने, अ, सॉल्व करोगे। थर्टी क्वेश्चन या ट्वेंटी क्वेश्चन का हम टेस्ट देंगे हर संडे सब्जेक्ट वाइज की आज इसका सब्जेक्ट आपको मैसेज आ जाएगा टेली-, टेलीग्राम अकाउंट में। और फिर वहाँ पे हम देखेंगे कि जो अच्छे स्कोर करते हैं उनके बारे में बताएंगे, उनका नाम बताएंगे, डिस्कस करेंगे कि क्या मिस्टेक्स आप कर रहे हो, क्यों कर रहे हो, वो सब हम डिस्कशन आप टेलीग्राम अकाउंट में करेंगे। तो मैं चाहता हूँ कि आप सब वहाँ जाके उसको प्लीज़ जाके, अ, फॉलो करो, टेलीग्राम अकाउंट पे, अ, ज्वाइन हो जाओ मेरे साथ, ताकि मैं आपके साथ, अ, कॉन्टैक्ट अच्छे से कर सकूं और आप अपने डाउट्स भी मुझसे अच्छे से पूछ सको। तो थैंक यू गाइज। अब इस वीडियो करना है लाइक शेयर और चैनल को करना है सब्सक्राइब, साथ ही साथ क्या करना है बेल आइकन को भी प्रेस किए ताकि मेरी आने वाली नोटिफिकेशन की वीडियोस मिलती रहे। Thank you guys and have a nice day.